प्रिय व्यूअर्स, आईएएस प्रारंभिक परीक्षा 2021 के मद्देनजर हमारी टीम ने आपके लिए अक्टूबर 2020 से मई 2021 तक की घटनाओं का विषयवार संकलन तैयार किया है। इसके लिए Drishti IAS यूट्यूब चैनल के साप्ताहिक करंट न्यूज बुलेटिन को विषयवार संकलित किया गया है। इसके जरिए आप राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी जैसे विषयों से जुड़ी सभी बड़ी और महत्वपूर्ण घटनाओं का एक साथ क्विक रिवीजन कर सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए हर एक रिवीजन वीडियो के साथ पीडीएफ भी उपलब्ध कराई जाएगी। उम्मीद है हमारी यह पहल आपकी सुनिश्चित सफलता के लिए उपयोगी साबित होगी।
भारत एवं डेनमार्क ने बौद्धिक संपदा सहयोग के संबंध में हाल ही में एक समझौता पत्र पर दस्तखत किए। इसका मकसद बौद्धिक संपदा सहयोग का विस्तार करना है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग ने डेनमार्क के उद्योग व्यापार एवं वित्तीय मामलों के मंत्रालय के डेनिश पेटेंट एवं ट्रेडमार्क कार्यालय के साथ यह समझौता किया। बौद्धिक संपदा सहयोग का विस्तार करने के लिए दोनों देश आम लोग, अधिकारियों, व्यावसायिक एवं अनुसंधान व शैक्षणिक संस्थानों के बीच बेहतर तौर तरीकों, अनुभवों और ज्ञान का आदान प्रदान करेंगे। प्रशिक्षण कार्यक्रमों में परस्पर सहयोग, विशेषज्ञों का आदान प्रदान, तकनीकी और सेवा प्रदान करने की गतिविधियों का भी आदान प्रदान होगा। पेटेंट, ट्रेडमार्क और इंडस्ट्रियल डिजाइन व भूवैज्ञानिक संकेतकों के अलावा बौद्धिक संपदा अधिकारों के संरक्षण, प्रवर्तन और उनके इस्तेमाल के लिए आने वाले आवेदनों को निपटाने की बेहतर प्रक्रिया व जानकारी आदान प्रदान की जाएगी। ऑटोमेशन के विकास और परियोजनाओं के आधुनिकीकरण को लागू करने, बौद्धिक संपदा के क्षेत्र में नए डॉक्यूमेंटेशन एवं सूचना प्रणाली व प्रबंधन की प्रक्रिया में परस्पर सहयोग करने पर भी दोनों देश राजी हुए हैं। इसके अलावा दोनों देश पारंपरिक ज्ञान के संरक्षण की दिशा में सहयोग करेंगे और खासतौर से पारंपरिक ज्ञान संबंधी डेटाबेस के इस्तेमाल और मौजूदा बौद्धिक संपदा प्रणाली के बारे में जानकारी देने में सहयोग करेंगे। समझौता पत्र को लागू करने के लिए दोनों देशों ने द्विवार्षिक कार्य योजना तैयार करने पर भी सहमति जताई है। ऐसा माना जा रहा है कि यह समझौता भारत और डेनमार्क के बीच परस्पर दीर्घकालीन सहयोग को मजबूत करेगा। सीआईसीए यानी conference on interaction and confidence building measures in Asia पर एक वर्चुअल मीटिंग का हाल ही में आयोजन हुआ। यह सदस्य देशों की एक मंत्री स्तरीय बैठक थी। इसमें भारत की ओर से विदेश मंत्री एस जयशंकर ने हिस्सा लिया। इस बैठक में भारत ने आतंकवाद का मुद्दा प्रमुखता से उठाया। साथ ही भारत ने अफगान शांति प्रक्रिया के लिए फिर से अपनी प्रतिबद्धता दोहराई।
सीआईसीए एशिया में शांति, सुरक्षा एवं स्थिरता को बढ़ावा देने की दिशा में सहयोग बढ़ाने के लिए एक बहुराष्ट्रीय मंच है। इसके सदस्य देशों की संख्या 27 है, जिनमें भारत के अलावा पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, बांग्लादेश, कंबोडिया आदि देश शामिल हैं। पर्यवेक्षक राष्ट्र के तौर पर इसमें बेलारूस, इंडोनेशिया और जापान जैसे देश शामिल हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा के सैंतालीसवें सत्र में 5 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे को कजाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति द्वारा सीआईसीए के आयोजन का विचार पहली बार प्रस्तावित किया गया था। सीआईसीए की पहली मंत्रिस्तरीय बैठक सितंबर 1999 में हुई थी। वर्ष 2018 से 2020 की अवधि के लिए तजाकिस्तान गणराज्य सीआईसीए का अध्यक्ष है। आपको बता दें कि एशिया में शांति, सुरक्षा और स्थिरता को बढ़ावा देने के लिए आतंकवाद के खतरे को खत्म करना इस मंच का मकसद है। साथ ही यह मंच अवैध दवा उत्पादन और तस्करी को खत्म करने, एशिया में समृद्धि और स्थिरता के लिए व्यापार और आर्थिक सहयोग को बढ़ावा देने के लिए भी काम करता है। हाल ही में फ्रांसीसी क्षेत्र न्यू कैलेडोनिया में एक जनमत संग्रह का आयोजन किया गया। इस जनमत संग्रह में न्यू कैलेडोनिया ने फ्रांस से स्वतंत्रता के खिलाफ मतदान किया है। यह जनमत संग्रह उन्नीस सौ अट्ठानवे के डी कॉलोनाइजेशन योजना का एक हिस्सा था, जिसे नौमिया समझौते के रूप में जाना जाता है। दरअसल न्यू कैलेडोनिया की स्वदेशी कनक आबादी और वहां बसे यूरोपीय लोगों के बीच गहरे मतभेद हैं। कनक फ्रांस से स्वतंत्रता के पक्ष में हैं, जबकि यूरोपीय उपनिवेशवादियों के वंशज कार्डोचेस फ्रांस के साथ बने रहने के पक्ष में हैं। दो साल के भीतर दूसरी बार न्यू कैलेडोनिया में जनमत संग्रह कराया गया। 2018 में पहले जनमत संग्रह के बाद छप्पन दशमलव सात फीसदी वोट के साथ स्टेटस को बने रहने का फैसला आया था। दक्षिण पश्चिम प्रशांत महासागर में स्थित न्यू कैलेडोनिया आर्किपेलागो फ्रांस की ओवरसीज टेरिटरी है। इसकी खोज सत्रह सौ चौहत्तर में ब्रिटिश नाविक जेम्स कुक ने की थी। इस पर अठारह सौ तिरपन में फ्रांस ने कब्जा कर लिया था। 1946 में न्यू कैलेडोनिया को एक ओवरसीज टेरिटरी बनाया गया और बाद में उन्नीस सौ तिरपन तक सभी न्यू कैलेडोनियन निवासियों को फ्रांसीसी नागरिकता दे दी गई थी। आईसीआरसी यानी International Committee of the Red Cross ने भारत और चीन दोनों सरकारों से Geneva Convention का पालन करने का आग्रह किया है। दरअसल जून में लद्दाख के गलवान में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर हुई घटना के बाद से ही आईसीआरसी दोनों देशों से लगातार इस विषय में बातचीत कर रहा है। आपको बता दें कि भारत और चीन दोनों ही देश Geneva Convention के हस्ताक्षरकर्ता हैं। उन्नीस सौ उनचास के Geneva Convention और उनके अतिरिक्त प्रोटोकॉल महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संधियां हैं। इनमें युद्ध की बर्बरता को सीमित करने वाले महत्वपूर्ण नियम शामिल किए गए हैं। पहला Geneva Convention युद्ध के दौरान घायल और बीमार सैनिकों की रक्षा करता है। वहीं दूसरा Geneva Convention युद्ध के दौरान समुद्र क्षेत्रों में घायल, बीमार और शिपरेक्ड सैन्य कर्मियों की रक्षा करता है। तीसरे Geneva Convention में युद्ध के कैदियों के सुरक्षा संबंधित नियम बने हैं।
जबकि चौथा Geneva Convention कब्जे वाले क्षेत्र सहित किसी भी देश के आम नागरिकों को संरक्षण देता है। चारों जिनेवा सम्मेलनों में कॉमन अनुच्छेद तीन में गैर अंतर्राष्ट्रीय सशस्त्र संघर्षों की स्थितियों को शामिल किया गया है। इनमें पारंपरिक गृहयुद्ध, आंतरिक सशस्त्र संघर्ष को रखा गया है। आपको बता दें कि आईसीआरसी एक इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है। इसका काम संघर्ष की स्थितियों में हस्ताक्षरकर्ता देशों द्वारा युद्ध संबंधी नियमों के पालन की निगरानी करना है। अठारह में अपनी स्थापना के बाद से यह दुनिया भर में संघर्ष और सशस्त्र हिंसा से प्रभावित लोगों की मदद करता है और युद्ध के पीड़ितों की रक्षा करने वाले कानूनों को बढ़ावा देता है। स्विट्जरलैंड के जिनेवा में स्थित आईसीआरसी एक स्वतंत्र और निष्पक्ष संगठन है। बीते दिनों रक्षा मंत्रालय ने ऑस्ट्रेलिया के मालाबार 2020 नौसैनिक अभ्यास में शामिल होने की घोषणा की। पूर्वी लद्दाख में चीन के साथ चल रही भारत की तनातनी के बीच यह एक अहम फैसला है। भारत, जापान और अमेरिका के बीच होने वाले इस संयुक्त अभ्यास में शामिल होने का अनुरोध ऑस्ट्रेलिया ने तीन साल पहले ही किया था। यह अभ्यास नवंबर के अंत में आयोजित होना है और अभ्यास के तौर तरीकों को अक्टूबर के आखिरी तक अंतिम रूप दिया जाएगा। इस निर्णय के बाद क्वाड समूह के चारों देशों, भारत, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया की सेनाएँ औपचारिक रूप से एक साथ अभ्यास में हिस्सा लेंगी। मालाबार 2020 का आयोजन बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में किए जाने की उम्मीद है। 2018 में इसका आयोजन फिलीपीन सागर में गुआम के तट पर, जबकि 2019 में जापान के तट पर किया गया था। इस साल का अभ्यास समुद्र में गैर संपर्क प्रारूप पर होने की संभावना है। मालाबार अभ्यास की शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय अभ्यास के रूप में हुई थी। 2015 में जापान के शामिल होने के बाद इसका विस्तार एक त्रिपक्षीय प्रारूप में किया गया। 2007 में एक बार ऑस्ट्रेलिया इस अभ्यास में शामिल हो चुका है।
हाल ही में भारत और यूनाइटेड किंगडम्स के बीच दसवीं आर्थिक और वित्तीय वार्ता संपन्न हुई। इस दौरान दोनों देश निवेश को लेकर कुछ अहम बातों पर सहमत हुए हैं। यूनाइटेड किंगडम ने भारत के नवोदित अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र GIFT CITY को विकसित करने के लिए एक रणनीतिक साझेदार बनाने की घोषणा की है। इसके अलावा भविष्य के पूंजी निवेशों के लिए फंड ऑफ़ फंड्स की स्थापना पर भी सहमति बनी है। इस UK India development corporation fund का प्रबंधन भारतीय स्टेट बैंक समूह द्वारा किया जाएगा। वार्ता के दौरान भारत और यूके ने एक नई अवसंरचना वित्त साझेदारी और नीति पर भी हस्ताक्षर किए। इससे भारत की नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन योजना को मदद मिलेगी। गौरतलब है कि भारत और यूके के बीच द्विपक्षीय व्यापार 2019 में 24 बिलियन पाउंड का रहा, जबकि अमेरिका के बाद भारत अब यूके की परियोजनाओं में निवेश करने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश है।
बीते दिनों Mission Sagar टू की शुरुआत हुई। इसके तहत भारतीय नौसेना जहाज़ एरावत सूडान के बंदरगाह में प्रवेश किया। इसमें सूडान के लोगों के लिए 100 टन भोजन सामग्री भेजी गई है। दरअसल भारत सरकार मित्र देशों को प्राकृतिक आपदाओं और कोविड 19 महामारी को दूर करने के लिए सहायता मुहैया कर रही है। इसका संचालन भारतीय नौसेना, रक्षा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और भारत सरकार की अन्य एजेंसियों के साथ निकट समन्वय के द्वारा किया जा रहा है। गौरतलब है कि इससे पहले मई जून 2020 में Mission Sagar चलाया गया था। इसके तहत भारत ने मालदीव, मॉरिशस, सेशल्स, मेडागास्कर और कोमोरोस को खाद्य सहायता और दवाइयाँ पहुंचाई थी। Mission Sagar टू Mission Sagar का ही अगला चरण है। इसमें सूडान, दक्षिण सूडान, जिबूती और इरिट्रिया को भोजन सहायता पहुंचाई जाएगी। यह मिशन प्रधानमंत्री की सागर यानी security and growth for all in region दृष्टिकोण के अनुरूप है। इसके तहत भारत द्वारा उसके समुद्री पड़ोसियों के साथ संबंधों को और मजबूती मिलेगी। नवंबर के प्रथम सप्ताह में अमेरिका औपचारिक रूप से जलवायु परिवर्तन पर 2015 की पेरिस संधि से अलग हो गया। दरअसल इस मामले में तीन साल पहले यानी जून 2017 में निवर्तमान राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने घोषणा की थी कि संयुक्त राज्य अमेरिका पेरिस समझौते से अलग हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ और साझेदार देशों के अलावा जापान सहित कई देशों ने अमेरिका के इस निर्णय पर खेद जताया है। पेरिस समझौते के मुताबिक कोई भी देश अनुसमर्थन की तारीख से तीन साल तक समझौते को नहीं छोड़ सकता है, जबकि छोड़ने की आधिकारिक अधिसूचना प्राप्त होने के एक वर्ष बाद विड्रॉवल प्रभावी होगा। इस समझौते का उद्देश्य जलवायु परिवर्तन के कारण होने वाले भारी नुकसानों को पहचान कर उनके निवारण के उपाय करना है। आपको बता दें कि पेरिस समझौता 2016 में अस्तित्व में आया था। इस समझौते के तहत देश तापमान में वृद्धि को 2 डिग्री सेल्सियस से नीचे और ग्लोबल वार्मिंग को 1.5 डिग्री तक सीमित रखने के लिए प्रयासरत है। SCO यानी शंघाई सहयोग संगठन परिषद के सदस्य देशों के प्रमुखों का बीसवां सम्मेलन हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए आयोजित किया गया। बैठक की अध्यक्षता रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने की। भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। 2017 में भारत के इस गुट के पूर्णकालिक सदस्य बनने के बाद यह तीसरा सम्मेलन है। भारत ने सदस्य देशों के समक्ष नवाचार और स्टार्टअप्स के लिए विशिष्ट कार्य समूह के गठन और पारंपरिक दवाओं पर एक उप समूह के गठन का प्रस्ताव किया है। बैठक के दौरान प्रधानमंत्री ने SCO सदस्य देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन कॉरिडोर, चाबहार बंदरगाह और अशगाबात समझौते के माध्यम से बेहतर संपर्क के प्रति भारत की मज़बूत प्रतिबद्धता दोहराई।
उन्होंने एससीओ को लेकर भारत में की गई पहलों का भी ज़िक्र किया। इसमें भारत के राष्ट्रीय संग्रहालय द्वारा बौद्ध विरासत पर पहली साझा प्रदर्शनी का आयोजन, अगले वर्ष भारत में एससीओ फ़ूड फेस्टिवल का आयोजन और 10 क्षेत्रीय भाषाओं के साहित्यों का रूसी और चीनी भाषा में अनुवाद शामिल है। आपको बता दें कि 2001 में गठित एससीओ एक स्थायी अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसका लक्ष्य सदस्य देशों और आसपास के क्षेत्र में शांति, सुरक्षा और स्थिरता बनाए रखना है। एससीओ की आधिकारिक भाषा रशियन और चीनी है। इस संगठन का सचिवालय बीजिंग में है। आतंकवादी गतिविधियों से निपटने के लिए एससीओ के भीतर रेट्स यानी रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर का गठन किया गया है। रेट्स की कार्यकारी समिति ताशकंद में बैठती है। एससीओ की अध्यक्षता सदस्य देशों द्वारा एक वर्ष के लिए रोटेशन द्वारा की जाती है। 2021-22 के लिए एससीओ की अध्यक्षता ताजिकिस्तान गणराज्य करेगा। गौरतलब है कि 2001 में एससीओ के निर्माण से पहले कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान शंघाई फाइव के सदस्य थे। 2001 में उज्बेकिस्तान के संगठन में प्रवेश के बाद शंघाई फाइव को एससीओ नाम दिया गया था। 2017 में भारत और पाकिस्तान को इसके स्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया। बीते दिनों यूनाइटेड नेशंस में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस तिरुमूर्ति ने एक घोषणा की थी। घोषणा के मुताबिक भारत की काउंटर टेररिज्म के मुद्दे पर सालाना घोषणा को पिछहत्तर देशों का समर्थन मिला है। साथ ही यूएन जनरल असेंबली की पहली सभा में इसे अपनाया गया है। भारत ने इस मुद्दे पर राष्ट्रीय स्तर के प्रयासों को बढ़ाने पर ज़ोर दिया है। Bharat state sponsored cross border terrorism से जूझ रहा है। साथ ही अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए खतरे को देखते हुए इस मुद्दे को आगे लाने में भी बड़ी भूमिका निभाई है। भारत की सालाना घोषणा सामूहिक विनाश के हथियारों को आतंकी समूह तक पहुँचने से रोकने पर ज़ोर देती है। आपको बता दें कि स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म से मतलब उन आतंकवादी कृत्यों से है जिन्हें किसी राष्ट्र या वहाँ की सरकार के समर्थन से अंजाम दिया जाता है। ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2019 में भारत की रैंकिंग सात है। इसे ऑस्ट्रेलिया स्थित Institute of Economics and Peace द्वारा जारी किया जाता है। बीते दिनों आरसीईपी यानी रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप यानी क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक साझेदारी अस्तित्व में आई है। इसके लिए सैंतीसवें आसियान शिखर सम्मेलन के मौके पर सभी पंद्रह देशों ने अपनी स्वीकृति दे दी है। आरसीईपी में आसियान यानी Association of South East Asian Nations के सभी 10 सदस्यों के साथ साथ दक्षिण कोरिया, चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड शामिल हैं।
आरसीईपी दुनिया का सबसे बड़ा मुक्त व्यापार समझौता है। इसके सदस्य देशों की कुल आबादी लगभग 2.2 बिलियन है, जो कि दुनिया की आबादी का लगभग एक तिहाई हिस्सा है। तो वहीं वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद में आरसीईपी की हिस्सेदारी लगभग 30 फ़ीसदी है। इस समझौते के बाद सदस्य देशों के बीच लगभग बानवे फ़ीसदी टैरिफ को समाप्त करने की दिशा में काम किया जाएगा। गौरतलब है कि आरसीईपी पर बातचीत 2012 में शुरू हुई। शुरुआत से भारत भी इस वार्ता का हिस्सा था, लेकिन भारत ने खुद को 2019 में इससे बाहर कर लिया। हालाँकि शिखर सम्मेलन के दौरान समूह के सभी देशों ने भविष्य में भारत के आरसीईपी में शामिल होने के लिए साधारण नियम भी रखे हैं। इसके मुताबिक भारत को केवल लिखित में देना होगा कि वह इस समूह में शामिल होना चाहता है। इसके बाद भारत से समूह में शामिल होने के लिए बातचीत तुरंत शुरू की जाएगी। बीते दिनों फाइजर इंक ने अमेरिका के एक कोर्ट में अरबिंदो फार्मा लिमिटेड और डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज के खिलाफ याचिका दायर की। फाइजर इंक ने यह याचिका अपने पेटेंट की चोरी के मामले में लगाई है। फाइजर इंक का मानना है कि औषधि बनाने वाली भारत की ये दो कंपनियाँ उसकी पेटेंट दवा आईब्रेंस या पल्बोसाइक्लिब का पेटेंट एक्सपायर होने से पहले ही उसके जेनेरिक वर्जन को बनाने की योजना बना रही है। यह दवा ब्रेस्ट कैंसर के इलाज में इस्तेमाल होती है। यह शरीर में कैंसर सेल्स की ग्रोथ रोक देती है या धीमी कर देती है। फाइजर इंक ने याचिका में कहा है कि इन कंपनियों ने आईब्रेंस के जेनेरिक ड्रग्स के विनिर्माण, बिक्री आदि के लिए US food and drug administration में एब्रीवेटेड न्यू ड्रग एप्लीकेशन जमा की थी। हालाँकि पेटेंट सर्टिफिकेट के पैराग्राफ फोर में साफ़ है कि कोई भी कंपनी किसी दवा के पेटेंट के एक्सपायर होने से पहले भी उसकी जेनेरिक दवा बनाने के लिए आवेदन कर सकती है। जेनेरिक दवाओं के बारे में आपको बता दें कि ये दवाएँ लगभग उसी पैटर्न और फार्मूला के आधार पर बनती हैं, जिस पर पहले से किसी दवा को पेटेंट दिया गया है। हालाँकि पैटर्न में हल्का फेरबदल किया जाता है और कीमत उस मूल दवा से कम होती है। एक आंकड़े के मुताबिक अमेरिका में दवाओं के स्तर पर 90 फ़ीसदी जेनेरिक दवाओं का ही इस्तेमाल होता है। वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो भारत अभी जेनेरिक दवाओं का सबसे बड़ा प्रदाता है।
21-22 नवंबर को जी ट्वेंटी का पंद्रहवां सम्मेलन सऊदी अरब की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। प्रधानमंत्री मोदी ने इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए हिस्सा लिया। इस मौके पर पीएम ने पारदर्शिता पर आधारित एक नए वैश्विक इंडेक्स बनाए जाने की बात कही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मानना है कि इसमें चार एलिमेंट्स शामिल हो सकते हैं। पहला, एक बड़े टैलेंट पूल का सृजन। दूसरा, यह सुनिश्चित करना कि तकनीक समाज के हर हिस्से तक पहुँचे। तीसरा, शासन व्यवस्था में पारदर्शिता। और चौथा, पृथ्वी को ट्रस्टीशिप के सिद्धांत से डील करना। वहीं इस दौरान जी ट्वेंटी के दूसरे नेताओं ने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग या काउंटर टेररिस्ट फाइनेंसिंग पॉलिसी का समर्थन किया है।
G20 summit के इस बड़े मौके पर यह घोषणा भी हुई कि भारत अब 2022 की बजाय 2023 में जी ट्वेंटी सम्मेलन का आयोजन करेगा। गौरतलब है कि 2019 में ओसाका में आयोजित हुए सम्मेलन में जी ट्वेंटी 2022 की बैठक की मेजबानी भारत को मिली थी, लेकिन हालिया आपसी बातचीत के बाद इस शेड्यूल में कुछ बदलाव हुआ है। आपको बता दें कि साल 2021 के लिए इटली, 2022 के लिए इंडोनेशिया, 2023 के लिए भारत और 2024 के लिए ब्राजील को जी ट्वेंटी सम्मेलन की मेजबानी दी गई है। बीते दिनों क्रिमिनल फाइनेंस और क्रिप्टो करेंसीज पर चौथी ग्लोबल कॉन्फ्रेंस वर्चुअली आयोजित की गई। इसे इंटरपोल, यूरोपोल और बेसल इंस्टीट्यूट ऑन गवर्नेंस ने आयोजित किया था। यह conference crypto currencies and money laundering पर बने ग्रुप की एक पहल है, जिसे 2016 में गठित किया गया था। इसका मकसद फाइनेंशियल क्राइम्स के क्षेत्र में ज्ञान, विशेषज्ञता और बेहतर पद्धतियों को बढ़ावा देना था। कॉन्फ्रेंस के एजेंडे में क्रिप्टो करेंसीज से संबंधित अपराध, डार्क मार्केट में होने वाली गतिविधियाँ, रैंसमवेयर और सेक्सटॉर्शन से संबंधित मामले, वर्चुअल संपत्ति का प्रयोग करके होने वाली मनी लॉन्ड्रिंग और क्रिप्टो करेंसीज का प्रयोग करके ड्रग्स के लेन देन जैसे मुद्दे शामिल थे। आपको बता दें कि फाइनेंशियल क्राइम से मतलब है खास तौर पर संपत्ति के खिलाफ होने वाले अपराध। इसमें money laundering, terrorist financing, tax evasion जैसे अपराध शामिल हैं। बीते दिनों भारत ने SCO यानी शंघाई सहयोग संगठन के शासनाध्यक्ष परिषद की बैठक की मेजबानी की। यह निकाय SCO में दूसरी सबसे बड़ी डिसीजन मेकिंग बॉडी है। इस बार की बैठक की खास बात यह रही कि भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान दोनों ने इसमें हिस्सा नहीं लिया। आपको बता दें कि शासनाध्यक्ष परिषद की 19वीं बैठक को उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने संबोधित किया है। इस दौरान उन्होंने सदस्य देशों से अपील की कि सीमा पार आतंकवाद SCO के लिए एक बड़ी चुनौती है, जिसके खिलाफ सभी देशों को एक होना होगा। SCO एक अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन है, जिसमें आठ सदस्य देश शामिल हैं। भारत, चीन, पाकिस्तान, रूस, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान। इसमें चार पर्यवेक्षक देश भी शामिल हैं, अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान और मंगोलिया। SCO की घोषणा साल 2001 में छह देशों, चीन, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, उज्बेकिस्तान और ताजिकिस्तान ने मिलकर की थी। 2017 में भारत और पाकिस्तान को भी इसका सदस्य बना दिया गया, जिससे सदस्य संख्या बढ़कर आठ हो गई। SCO का मुख्य उद्देश्य सदस्य देशों के बीच आपसी विश्वास को मजबूत करना और राजनीति, व्यापार, अर्थव्यवस्था, शोध, तकनीक और संस्कृति आदि के क्षेत्र में सहयोग करना है।
हाल ही में भारत के उपराष्ट्रपति की अध्यक्षता में एससीओ परिषद के सरकारी प्रमुखों की बैठक में बौद्ध विरासत पर आधारित वर्चुअल प्रदर्शनी की शुरुआत की गई। इस प्रदर्शनी को राष्ट्रीय संग्रहालय दिल्ली द्वारा संचालित किया जा रहा है। बौद्ध विरासत पर आधारित इस वर्चुअल प्रदर्शनी को N M virtual dot in पर जाकर एक्सेस किया जा सकता है। दुनिया को बौद्ध दर्शन से अवगत कराने में भारत का बहुत बड़ा योगदान है। बौद्ध दर्शन और मध्य एशिया की कला शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों को आपस में एक दूसरे से जोड़ती है। बौद्ध विरासत पर आधारित इस ऑनलाइन अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी के माध्यम से घर बैठे शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों की बौद्ध कला पर आधारित प्राचीन काल की वस्तुओं को ऑनलाइन एक्सेस किया जा सकता है। आयोजकों के अनुसार यह ऑनलाइन प्रदर्शनी मौजूदा महामारी के समय समुदायों और लोगों के बीच नई ऊर्जा का संचार करेगी और उन्हें आपस में जोड़ने का काम करेगी। इस प्रदर्शनी में भारतीय बौद्ध कला की गांधार और मथुरा शैली, सारनाथ और नालंदा का थ्री प्रारूप में प्रदर्शन किया जा रहा है। इस प्रदर्शनी में कराची, लाहौर, तक्षशिला, इस्लामाबाद, स्वात और पेशावर के संग्रहालयों से गौतम बुद्ध के जीवन को दर्शाने वाली वस्तुएँ भी शामिल की गई हैं। इसके अलावा इस प्रदर्शनी में रूस के स्टेट ओरिएंटल आर्ट म्यूजियम और चीन की दुनहुआंग एकेडमी में रखी वस्तुओं का भी प्रदर्शन किया जा रहा है। ओआईसी यानी इस्लामिक सहयोग संगठन ने नाइजीरिया में हुई अपनी बैठक में भारत की कश्मीर नीति की आलोचना की। साथ ही इसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत पाकिस्तान के बीच विवादित क्षेत्र बताते हुए राज्य के स्पेशल स्टेटस को फिर से लागू करने की मांग की है। हालाँकि भारत ने ओआईसी द्वारा अपनी कश्मीर नीति की आलोचना को खारिज कर दिया है। गौरतलब है कि नाइजीरिया में हो रहे विदेश मंत्रियों की परिषद के सैंतालीसवें सत्र में ओआईसी महासचिव ने जम्मू और कश्मीर की स्थिति पर रिपोर्ट प्रस्तुत की। इसके बाद इस संदर्भ में ओआईसी ने एक संकल्प को अडॉप्ट किया। आपको बता दें कि इस संगठन को मुस्लिम दुनिया की सामूहिक आवाज कहा जाता है। यह दुनिया के विभिन्न लोगों के बीच अंतर्राष्ट्रीय शांति और सद्भाव को बढ़ावा देने की भावना के साथ मुस्लिम दुनिया के हितों की रक्षा और संरक्षण का प्रयास करता है। 25 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को मोरक्को में इस संगठन की स्थापना की गई थी। मुस्लिमों के महत्वपूर्ण हितों की रक्षा करने के लिए ओआईसी के संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर सरकारी संगठनों के साथ सलाहकारी और सहयोगी संबंध है। साथ ही यह अपने सदस्य देशों से जुड़े विवादों के निपटारे के लिए भी काम करता है। हाल ही में आयोजित अफगानिस्तान 2020 सम्मेलन में भारत ने अफगानिस्तान के लिए 80 मिलियन डॉलर की लगभग 150 परियोजनाओं की घोषणा की है। ये परियोजनाएँ उच्च प्रभाव वाली सामुदायिक विकास परियोजनाओं के चरण चार के तहत लाई जाएँगी।
इसके अलावा अफगानिस्तान के साथ शहतूत बाँध के निर्माण के लिए एक समझौता किया गया है, जो काबुल शहर के दो मिलियन निवासियों को सुरक्षित पेयजल की आपूर्ति करेगा। 2002 के बाद से भारत ने अफगानिस्तान के पुनर्निर्माण की दिशा में अब तक तीन बिलियन डॉलर यानी लगभग 2200 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। अफगानिस्तान में भारत के वर्तमान विकास कार्यक्रम लगभग पाँच स्तंभों पर केंद्रित हैं। बड़ी अवसंरचना परियोजनाएँ, मानव संसाधन विकास और क्षमता निर्माण, मानवीय सहायता, उच्च प्रभाव वाली सामुदायिक विकास परियोजनाएँ और हवाई और भूमि संपर्क के ज़रिए व्यापार और निवेश को बढ़ाना। पूरी की जा चुकी बड़ी अवसंरचना परियोजनाओं में डेलाराम से जरंज तक 218 किलोमीटर सड़क का निर्माण भी शामिल है। यह ईरान से होते हुए अफगानिस्तान के लिए वैकल्पिक कनेक्टिविटी प्रदान करता है। इसके अलावा सलमा बाँध और अफगान संसद भवन का निर्माण भी भारत द्वारा हुआ था। भारत और वियतनाम के रक्षा मंत्रियों के बीच द्विपक्षीय वार्ता हुई। इस दौरान रक्षा उद्योग के क्षमता निर्माण, प्रशिक्षण और संयुक्त राष्ट्र के शांति अभियानों में सहयोग पर चर्चा की गई। इसके तहत दोनों देशों ने हाइड्रोग्राफी के क्षेत्र में सहयोग की बात की है। यानी कि अब से दोनों देश एक दूसरे को हाइड्रोग्राफिक डेटा साझा करेंगे, जिससे कि दोनों पक्षों द्वारा नेविगेशनल चार्ट को बनाने में सहायता मिलेगी। हाइड्रोग्राफी में पृथ्वी की सतह और उससे सटे तटीय क्षेत्रों के नेविगेबल पोर्शन की भौतिक विशेषताओं से संबंधित जानकारियों को मापा जाता है। इस बातचीत के अलावा वियतनाम के रक्षा मंत्री ने एडीएमएम प्लस यानी ASEAN defence ministers meeting plus के लिए भारत के रक्षा मंत्री को आमंत्रित भी किया है। एडीएमएम प्लस का आयोजन दिसंबर 2020 में वियतनाम की मेजबानी में किया जाएगा। आपको बता दें कि एडीएमएम प्लस की स्थापना के लिए कॉन्सेप्ट पेपर को 2007 में सिंगापुर में सेकेंड एडीएमएम के दौरान अपनाया गया था। एडीएमएम प्लस आसियान और इसके आठ संवाद साझेदारों का एक मंच है। इसका उद्देश्य इन देशों से जुड़े क्षेत्रों में शांति, स्थिरता और विकास के लिए सुरक्षा और रक्षा सहयोग को मजबूत करना है। आठ संवाद सहयोगी देशों में ऑस्ट्रेलिया, चीन, भारत, जापान, न्यूजीलैंड, दक्षिण कोरिया, रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल हैं। इन्हें सामूहिक रूप से प्लस देशों के रूप में संदर्भित किया जाता है। कोविड वैक्सीन की जल्द डिलीवरी करने को लेकर भारत ने एक पहल की है। दरअसल अक्टूबर 2020 में भारत और दक्षिण अफ्रीका ने डब्ल्यूटीओ में एक प्रस्ताव दिया था कि कोरोना वैक्सीन के मद्देनजर आईपीआरएस यानी बौद्धिक संपदा अधिकार मानकों से सदस्य देशों को छूट दी जानी चाहिए। इससे कोरोना वैक्सीन के जेनेरिक प्रोडक्ट्स बनाने और विकासशील देशों में इनका सस्ती दर पर वितरण करने में सहूलियत हो सकती है। भारत ने यह मांग डब्ल्यूटीओ के ट्रिप्स यानी trade related aspects of intellectual property rights के तहत की है।
भारत का मानना है कि डब्ल्यूटीओ अगर छूट देता है तो इससे कोरोना महामारी से निपटने में आसानी होगी, क्योंकि डब्ल्यूटीओ के IPR से जुड़े मानक पेटेंटेड वैक्सीन से इतर जेनेरिक वैक्सीन बनाने में बाधा है। भारत के इस तर्क का कई जानकारों और संगठनों के साथ डब्ल्यूटीओ के करीब 100 सदस्य देशों ने भी समर्थन किया है। हालाँकि अमेरिका, यूरोपीय संघ, कनाडा, ब्रिटेन जैसे देशों ने भारत के इस प्रस्ताव का शुरू से ही विरोध किया है। पिछले हफ़्ते भी ये देश डब्ल्यूटीओ में इस प्रस्ताव के खिलाफ फिर से एक हुए। इस मामले में अमेरिका का कहना है कि किसी भी वैक्सीन की मैन्युफैक्चरिंग के विषय में IPR का पालन करना ज़रूरी है। वहीं यूरोपीय संघ का मानना है कि कोरोना की वैक्सीन या उसके ट्रीटमेंट के संबंध में IPR कहीं से भी बाधा नहीं है। आपको बता दें कि वैश्विक स्तर पर IPR को संरक्षण देने के लिए डब्ल्यूटीओ का ट्रिप्स समझौता मौजूद है। चूँकि भारत भी इस समझौते के लिए प्रतिबद्ध है, इसलिए भारत में भी IPR को संरक्षण देने के लिए पेटेंट एक्ट 1970, व्यापार चिन्ह अधिनियम 1999 जैसे कानून मौजूद है। दरअसल जेनेरिक दवाओं को पेटेंट दवाओं के मिले जुले फॉर्मूले के आधार पर ही बनाया जाता है, लेकिन इनकी कीमत में बहुत अंतर होता है। इसलिए विकसित देश भारत के इस प्रस्ताव का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि भारत जेनेरिक दवाओं के बाज़ार के मामले में अग्रणी है। हाल ही में भारत और उज्बेकिस्तान ने नौ समझौतों पर हस्ताक्षर किए। इन समझौतों का मकसद दोनों देशों के बीच विभिन्न क्षेत्रों में आपसी संबंधों को आगे बढ़ाने के साथ आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई को और मज़बूत करना है। दोनों देश इस बात पर ज़ोर देंगे कि आतंक को शरण देने वाली जगहों, उनके नेटवर्क्स और फंडिंग चैनल्स को कैसे खत्म किया जाए। दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों के बीच हुई इस वर्चुअल मीटिंग में द्विपक्षीय निवेश संधि को लेकर भी बातचीत हुई है। वहीं इन समझौतों में खासकर नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा, डिजिटल तकनीक, साइबर सुरक्षा सूचना साझाकरण पर भी ज़ोर दिया गया। भारत ने इस दौरान उज्बेकिस्तान में चार विकास परियोजनाओं के लिए 448 मिलियन डॉलर के लाइन ऑफ़ क्रेडिट को भी अप्रूव किया है। इसके अलावा हाल ही में भारत, ईरान और उज्बेकिस्तान के बीच एक त्रिपक्षीय वार्ता हुई थी, जिसमें ईरान के चाबहार बंदरगाह के संयुक्त इस्तेमाल पर विमर्श किया गया। तीनों देशों ने मिलकर भारत के चाबहार दिवस को मनाए जाने के प्रस्ताव का भी स्वागत किया। चाबहार दिवस January 2021 में भारत द्वारा आयोजित होने वाले इंटरनेशनल मैरीटाइम समिट के साथ ही मनाया जाएगा। बात करें चाबहार बंदरगाह की तो भारत, ईरान और अफ़गानिस्तान मिलकर इस बंदरगाह के विकास में लगे हुए हैं, जो ईरान के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है। इससे भारत और अफ़गानिस्तान को द्विपक्षीय व्यापार करने में आसानी होगी। अफ़गानिस्तान जाने के लिए भारत को पाकिस्तान पर निर्भर नहीं रहना होगा। भारत इस बंदरगाह से आगे ईरान के थल मार्ग के रास्ते अफ़गानिस्तान को एक्सेस कर पाएगा।
हाल ही में आयोजित केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में सरकार ने 2021 में तीन और देशों में भारतीय मिशन स्थापित करने को मंजूरी दे दी। ये तीन देश हैं एस्टोनिया, पराग्वे और डोमिनिकन रिपब्लिक। सरकार का मानना है कि इस फैसले के बाद भारत की कूटनीतिक स्थिति और मजबूत होगी। इसी के साथ भारत के ये तीन नए मिशन वहाँ रहने वाले भारतीय समुदाय को मदद करने और उनके हितों के संरक्षण के लिए भी अहम साबित होंगे। न केवल भारत के विदेशी राजनीतिक संबंध, बल्कि द्विपक्षीय व्यापार, निवेश और पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट मजबूत होने की उम्मीद भी इस फैसले से जताई जा रही है। इस फैसले पर सरकार का कहना है कि भारत की विदेश नीति का मूल उद्देश्य भारत के विकास और समृद्धि के लिए अनुकूल वातावरण बनाना है, जिसमें दूसरे देशों के साथ नजदीकी संबंध होना भी एक बड़ा पहलू है। आपको बता दें कि उत्तर पूर्वी यूरोपीय देश एस्टोनिया बाल्टिक देशों का हिस्सा है। इसके साथ ही लातविया और लिथुआनिया भी बाल्टिक देशों में शामिल हैं। बाल्टिक सागर इन देशों के पश्चिम और उत्तर पश्चिम में है। पराग्वे की बात करें तो यह दक्षिण अमेरिका का एक लैंडलॉक्ड देश है, जिसकी सीमा पूर्व और उत्तर पूर्व में ब्राजील, उत्तर एवं उत्तर पश्चिम में बोलीविया और पश्चिम, दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व में अर्जेंटीना से लगती है। वहीं डोमिनिकन रिपब्लिक एक कैरेबियन देश है जो वेस्ट इंडीज द्वीप समूह के ग्रेटर एंटिलीज श्रृंखला का हिस्सा है। ब्रिटेन और यूरोपीय संघ ने POST BREXIT TRADE AGREEMENT के संपूर्ण दस्तावेज को प्रकाशित किया है। इसका मकसद ब्रिटेन का यूरोप के एकल बाजार का हिस्सा न रहने पर दोनों के संबंधों को नियंत्रित करना है। यह दस्तावेज व्यापार, कानून प्रवर्तन और अन्य व्यवस्थाओं के बीच विवाद निपटान पर विस्तृत जानकारी मुहैया कराता है। यह दस्तावेज सुनिश्चित करता है कि दोनों पक्ष बिना टैरिफ के व्यापार जारी रख सकते हैं। दोनों पक्षों ने तीन बिंदुओं पर व्यापक समझौते किए हैं। पहला, ब्रिटेन को यूरोपीय संघ के एकल बाजार के साथ व्यापार करने के लिए समान नियमों और विनियमों का पालन करना होगा। दूसरा, अनुमोदित समझौते की शर्तों का किसी पक्ष द्वारा उल्लंघन करने पर जुर्माना लगाया जाएगा। और तीसरा, यह समझौता यूरोपीय संघ के नौसैनिक एवं अन्य पोतों को ब्रिटेन के जल क्षेत्र में छह मील की दूरी तक मुफ्त मछली पकड़ने की सुविधा देता है। यह प्रावधान पाँच वर्ष की संक्रमणीय अवधि के लिए किया गया है। संक्रमण के अंत में सब कुछ सामान्य हो जाएगा और ब्रिटेन का अपने जल पर पूर्ण नियंत्रण होगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली केंद्रीय कैबिनेट ने भारत और भूटान के बीच हुए एक समझौते को मंजूरी दी। दरअसल दोनों पक्षों द्वारा बाहरी अंतरिक्ष के शांतिपूर्ण उपयोग में सहयोग पर पहले ही यह समझौता हुआ था। इस समझौते से पृथ्वी के दूरस्थ संवेदन, उपग्रह संचार और उपग्रह आधारित नौवहन, अंतरिक्ष विज्ञान और ग्रहों की खोज और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के उपयोग जैसे संभावित हित वाले क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाना संभव होगा।
साथ ही अंतरिक्ष यान और अंतरिक्ष प्रणालियों तथा भू प्रणाली के उपयोग पर भी दोनों देश राजी हुए हैं। इसके लिए अंतरिक्ष विभाग एवं इसरो और भूटान के सूचना व संचार मंत्रालय के सदस्यों के एक संयुक्त कार्यकारी समूह का गठन किया जाएगा। यह समूह कार्यान्वयन की समय सीमा और साधनों सहित कार्य योजना पर काम करेगा। गौरतलब है कि भारत और भूटान औपचारिक अंतरिक्ष सहयोग कायम करने पर विचार विमर्श करते रहे हैं। नवंबर 2020 में दोनों देशों ने समझौता ज्ञापन पर दस्तखत किए थे। भारत चीन सीमा विवाद के बीच अमेरिका ने एक दस्तावेज़ जारी कर भारत को चीन पर बढ़त हासिल करने में सक्षम देश बताया है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत के पास सीमा पर चीन की उकसाने वाली कार्रवाई का जवाब देने की क्षमता है। भारत को मज़बूत देश बताते हुए इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत समान सोच रखने वाले देशों के सहयोग से रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चीन के खिलाफ शक्ति संतुलन बनाने पर काम कर सकता है। इंडो पैसिफिक क्षेत्र के लिए यूएस स्ट्रैटेजिक फ्रेमवर्क दस्तावेज़ में कहा गया है कि भारत सुरक्षा मामलों पर अमेरिका का पसंदीदा साझेदार है। दोनों देश दक्षिण एवं दक्षिण पूर्व एशिया और आपसी चिंता वाले अन्य क्षेत्रों में समुद्री सुरक्षा बनाए रखने और चीनी प्रभाव को रोकने में सहयोग करते हैं। दस पन्नों वाले इस दस्तावेज़ में कहा गया है कि भारत दक्षिण एशिया में अग्रणी है और वह इंडो पैसिफिक की सुरक्षा बनाए रखने में नेतृत्वकर्ता की भूमिका निभा रहा है। रिपोर्ट में अमेरिका को भारत की एक्ट ईस्ट नीति और वैश्विक शक्ति बनने की आकांक्षा का समर्थक बताया गया है। इसमें इंडो पैसिफिक क्षेत्र पर यूएस, जापान तथा ऑस्ट्रेलिया के विजन के साथ भारत के सहयोग की कोशिशों का समर्थन करने की बात भी कही गई है। दस्तावेज़ में राजनयिक, सैन्य और खुफिया माध्यमों से भारत को सहयोग देने का प्रस्ताव रखा गया है ताकि चीन के साथ सीमा विवाद समेत महाद्वीप की अन्य चुनौतियों से निपटने में मदद मिल सके। इस दस्तावेज़ में भारत और चीन के अलावा उत्तर कोरिया और रूस का भी ज़िक्र किया गया है। इसमें रूस को अमेरिका, चीन और भारत के सापेक्ष हाशिए पर मौजूद खिलाड़ी बताया गया है। वहीं उत्तर कोरिया सरकार को सलाह दी गई है कि परमाणु हथियारों को त्यागना ही उसके लिए हितकारी होगा। आठवीं बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बनने के बाद अब भारत इस परिषद के तीन अहम निकायों की अध्यक्षता भी करेगा। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि टी एस तिरुमूर्ति ने इसकी जानकारी दी। खबर के मुताबिक भारत आतंकवाद रोधी समिति, लीबिया प्रतिबंध समिति और तालिबान प्रतिबंध समिति की अध्यक्षता करेगा। आतंकवाद रोधी समिति की स्थापना सितंबर 2001 में न्यूयॉर्क में हुए आतंकी हमले की घटना के तुरंत बाद की गई थी। इससे पहले 2011-12 में भी भारत इस समिति की अध्यक्षता कर चुका है। खबर के मुताबिक अब 2022 में भारत इस समिति की अध्यक्षता करेगा।
लीबिया प्रतिबंध समिति की बात करें तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण सहायक निकाय है। इसे 1970 की प्रतिबंध समिति भी कहा जाता है, जो प्रतिबंधों को लागू करती है। इसमें लीबिया में दो तरफा हथियार प्रतिबंध, यात्रा प्रतिबंध, पेट्रोलियम वगैरह के अवैध निर्यात जैसे मुद्दे शामिल हैं। वहीं तालिबान प्रतिबंध समिति को 1988 की प्रतिबंध समिति भी कहा जाता है। यह समिति तालिबान से जुड़े किसी भी व्यक्ति, समूहों, उपक्रमों और संस्थाओं के साथ प्रतिबंधों की निगरानी करती है। यह समिति अफगानिस्तान की शांति, स्थिरता और सुरक्षा के लिहाज से महत्व रखती है। एक ऐसे समय में जब भारत अफगानिस्तान में कई विकास कार्यों में सहयोग कर रहा है, तब तालिबान प्रतिबंध समिति का अध्यक्ष बनना भारत के लिए बेहद अहम साबित हो सकता है। बीते दिनों भारत अरब सहयोग मंच के वरिष्ठ अधिकारियों के बीच वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत हुई। अरब भारत सहयोग मंच की इस तरह की यह तीसरी वार्ता थी। वीडियो कॉन्फ्रेंस के दौरान दोनों तरफ के अधिकारियों ने व्यापार और निवेश को आगे बढ़ाने पर जोर दिया। वहीं आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई पर भी आपसी सहयोग पर चर्चा की गई। इसके अलावा दोनों पक्षों ने ऊर्जा और पर्यावरण, कृषि और खाद्य सुरक्षा और पर्यटन जैसे क्षेत्रों में भी सहयोग बढ़ाने पर जोर दिया। साथ ही आने वाले दिनों में इस फोरम की दूसरी मंत्री स्तरीय वार्ता कराने पर भी चर्चा हुई। आपको बता दें कि अरब भारत सहयोग मंच की पहली मंत्री स्तरीय बैठक 2016 में हुई थी, जिसमें मनामा घोषणा पत्र को अपनाया गया था। अरब लीग की बात करें तो इस संगठन की स्थापना 1945 में हुई थी, जिसमें 22 देश शामिल हैं। इस संगठन का मुख्य उद्देश्य सदस्य देशों के बीच आर्थिक और सैन्य मामलों में सहयोग स्थापित करना है। अरब लीग चार्टर की स्थापना खास तौर पर दूसरे विश्व युद्ध के बाद अरब क्षेत्र में हुई उथल-पुथल के जवाब में की गई थी। वहीं फिलिस्तीन भू क्षेत्र में यहूदी राज्य बनाए जाने के विरोध में भी इस संगठन को देखा जाता है। अरब लीग में Algeria, Qatar, Bahrain, Lebanon, Iraq और सीरिया जैसे देश शामिल हैं। हाल ही में रूस ने Open Skies Treaty से अपना नाम वापस ले लिया। रूस ने संधि के हो रहे उल्लंघन को इसके पीछे की वजह बताया। रूस का मानना है कि अमेरिका के इस संधि से हटने के बाद हथियार नियंत्रण को लेकर जो नियम हैं, उनका उल्लंघन बढ़ गया है। गौरतलब है कि अमेरिका पिछले साल ही इस संधि से अलग हो गया है। इसके लिए अमेरिका ने रूस पर नियमों के उल्लंघन का आरोप लगाया था। बहरहाल रूस के इस फैसले पर जानकारों का मानना है कि जो बिडेन के राष्ट्रपति बनने के बाद हथियारों की होड़ के डर से रूस ने यह फैसला लिया है। Open Skies Treaty की बात करें तो इस संधि पर उन्नीस सौ बानवे में दस्तखत किए गए थे। हालाँकि इसे 2002 में लागू किया गया। यह संधि खास तौर पर नाटो और वार्सा पैक्ट के पूर्व सदस्य देशों के बीच हुई थी। वर्तमान में इस संधि में यूके, स्पेन, ग्रीस, तुर्की, यूक्रेन, पुर्तगाल, नॉर्वे जैसे देश शामिल हैं। संधि का मकसद सदस्य देशों के बीच सैन्य गतिविधियों को लेकर आपसी विश्वास और पारदर्शिता को बढ़ाना है। इसके लिए यह संधि एरियल इमेजिंग के जरिए सूचना इकट्ठा करने का विकल्प देती है।
इस संधि का मुख्य लक्ष्य सैन्य गतिविधियों के मामले में खुलापन सुनिश्चित करना है, ताकि इसे वैश्विक स्तर की सबसे बड़ी हथियार नियंत्रण प्रणाली बनाई जा सके। संधि में शामिल सदस्य देशों को नियमों के तहत एक दूसरे के हवाई क्षेत्र में अनआर्म्ड एरियल ऑब्जर्वेशन फ्लाइट्स ले जाने की इजाज़त होती है, ताकि एरियल इमेजेस ली जा सके। बाद में इस एरियल इमेजिंग के ज़रिए ट्रूप मूवमेंट्स, मिसाइल डिप्लॉयमेंट और सैन्य अभ्यासों के जो चित्र लिए जाते हैं, उन्हें सभी सदस्य देशों से साझा भी किया जाता है। आने वाले जी सेवन सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को आमंत्रित किया गया है। यह सम्मेलन इस साल जून में होने जा रहा है, जिसकी मेजबानी इंग्लैंड करेगा। इंग्लैंड के कॉर्नवॉल में होने वाले इस सम्मेलन में भारत के अलावा ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण कोरिया को भी आमंत्रित किया गया है। गौरतलब है कि ये तीनों ही देश G 7 SUMMIT के सदस्य देश नहीं हैं। आपको बता दें कि यह पहला मौका नहीं है जब श्री मोदी को जी सेवन सम्मेलन में शामिल होने के लिए बुलावा आया हो। इससे पहले 2019 में फ्रांस के बियारिट्ज में हुए जी सेवन सम्मेलन में भी भारत के प्रधानमंत्री ने शिरकत की थी। जी सेवन यानी ग्रुप ऑफ सेवन की बात करें तो इस अंतर सरकारी निकाय में सात देश शामिल हैं, Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और अमेरिका। इस समूह का गठन 1975 में अमेरिका के प्रयासों से हुआ था। इसके बाद 1976 में कनाडा इसमें शामिल हुआ। उन्नीस सौ सत्तानवे में रूस के इस समूह में शामिल होने के बाद इसे जी एट कहा जाने लगा। लेकिन 2014 में यूक्रेन के क्रीमिया संकट के मुद्दे पर रूस इस समूह से बाहर कर दिया गया। इसके बाद इस समूह को फिर से जी सेवन कहा जाने लगा। जी सेवन की बैठक हर साल होती है, जिसमें खास तौर पर वैश्विक आर्थिक शासन और सुरक्षा पर चर्चा की जाती है। इस साल होने वाले सम्मेलन में कोरोना महामारी के बाद रिकवरी पर चर्चा हो सकती है। हाल ही में भारत नेपाल संयुक्त आयोग की छठी बैठक का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। भारत में दो दिवसीय दौरे पर आए नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावली ने इसमें हिस्सा लिया। इस मौके पर नेपाल के विदेश मंत्री ने विश्व मामलों की भारतीय परिषद को संबोधित किया। आयोग की बैठक के दौरान कोरोना महामारी से निपटने के लिए नेपाल की वैक्सीन जरूरतों पर चर्चा की गई, क्योंकि नेपाल ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की कोविशील्ड वैक्सीन को मंजूरी दे दी है। बैठक में विकास साझेदारी की समीक्षा की गई और बीरगंज तथा विराटनगर में एकीकृत चेक पोस्ट के फायदे पर भी चर्चा हुई। नेपालगंज और भैरहवा में भी चेक पोस्ट की शुरुआत करने पर बात हुई। इन चेक पोस्ट का मकसद दोनों देशों के बीच लोगों के मुक्त आवागमन और व्यापार संचालन को आसान बनाना है। भारत ने अनुदान सहायता देकर नेपाल में पशुपतिनाथ रिवरफ्रंट डेवलपमेंट और पाटन दरबार में भंडारखाल गार्डन रेस्टोरेशन नामक दो सांस्कृतिक विरासत परियोजनाओं का निर्माण कराने की बात कही।
आपको बता दें कि विश्व मामलों की भारतीय परिषद की स्थापना 1943 में एक थिंक टैंक के रूप में की गई थी। इसे रजिस्ट्रेशन ऑफ़ सोसाइटीज एक्ट 1860 के तहत एक गैर आधिकारिक, गैर राजनीतिक और गैर लाभकारी संगठन के रूप में पंजीकृत किया गया। 2001 में संसद के एक अधिनियम द्वारा इसे राष्ट्रीय महत्व का संस्थान घोषित किया गया। यह विशेष रूप से अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और विदेशी मामलों के अध्ययन के लिए समर्पित संस्थान है। भारत के उपराष्ट्रपति इसके पदेन अध्यक्ष है, जबकि विदेश मंत्री इसके उपाध्यक्ष होते हैं। बीते दिनों भारत और आईईए यानी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने एक सामरिक समझौते पर दस्तखत किए। इस करार का मकसद वैश्विक ऊर्जा सुरक्षा, स्थायित्व और संधारणीयता के मामले में आपसी सहयोग को मज़बूत करना है। वहीं भारत और आईईए के बीच ज्ञान का आदान प्रदान भी पहले से अधिक मज़बूत होगा। इसके साथ ही सरकार का मानना है कि यह समझौता अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी में भारत की पूर्ण सदस्यता की दिशा में एक बड़ा कदम है। वहीं भारत इस करार के ज़रिए ऊर्जा क्षेत्र में सामरिक और तकनीकी सहयोग बढ़ाने के लिए ज़रूरी कदम भी उठा सकेगा। समझौते में तय हुआ है कि आईईए सचिवालय भारत में सहकारी गतिविधियों के क्रियान्वयन के लिए जिम्मेदार होगा। इसके साथ ही सचिवालय दोनों के बीच विचार विमर्श का मंच भी देगा, जिससे इस सामरिक समझौते को आगे और भी मज़बूत किया जा सके। आपको बता दें कि जिस सामरिक भागीदारी पर सहमति बनी है, उसमें क्या क्या शामिल होगा, इस पर भारत और आईईए के सदस्य संयुक्त रूप से चर्चा करेंगे। हालाँकि आईईए का सामरिक भागीदार बनने के बाद चरणबद्ध तरीके से भारत के किन लाभों और जिम्मेदारियों में बढ़ोतरी होगी, यह मुख्य विषय है। साथ ही ऊर्जा सुरक्षा और स्वच्छ ऊर्जा जैसे क्लीन एनर्जी ट्रांजिशन प्रोग्राम में गठबंधन को मज़बूत करने पर भी ज़ोर रहेगा। इसके अलावा भारत की गैस आधारित अर्थव्यवस्था का दायरा कैसे बढ़ाया जाए, यह भी चर्चा का मुख्य विषय रहेगा। हाल ही में एशिया सहयोग वार्ता की सत्रहवीं मंत्री स्तरीय बैठक हुई। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए हुई इस वार्ता में भारत ने भी हिस्सा लिया। इस बार बैठक की theme the new normal and safe and healthy tourism रही। इस दौरान भारत ने सभी तरह के आतंकवाद को खत्म करने के लिए बड़े स्तर पर सहयोग की बात कही। इसके लिए इंडो पैसिफिक ओशियंस इनिशिएटिव पर ज़ोर दिया गया। गौरतलब है कि इंडो पैसिफिक ओशियंस इनिशिएटिव की घोषणा 2019 में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने ही की थी। यह पहल मुक्त, खुले, समावेशी और नियम आधारित एशिया पैसिफिक क्षेत्र पर ज़ोर देती है। साथ ही यह पहल सागर यानी security and growth for all in the region को भी बढ़ावा देती है। आतंकवाद के बाद कोविड के दौर से खुद को रिकवर करना इस बैठक का दूसरा बड़ा विषय रहा। एशिया सहयोग वार्ता के बारे में बात करें तो इसका उद्घाटन 2002 में थाईलैंड के चा आम में किया गया था। यहाँ एशिया के 18 बड़े देशों के विदेश मंत्रियों ने पहली बार बैठक की थी। वर्तमान में इस समूह में अफ़गानिस्तान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, भारत, चीन, पाकिस्तान सहित कुल 35 देश हैं। 2019 में फिलिस्तीन भी इसमें शामिल हो गया। गरीबी उन्मूलन और एशियाई लोगों के जीवन की गुणवत्ता में सुधार जैसे मुद्दों पर एशियाई देशों के बीच सामंजस्य बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है।